जन जन की आवाज gn bharat में आपका स्वागत है। नमस्कार, मैं हूँ राशिका बजाज और आज मैं PahariMandir के समीप मौजूद हूँ। जी हाँ, राजधानी रांची का PahariMandir, और ये वही PahariMandir है जहाँ पर काफ़ी उत्साह से सावन का महीना में काफ़ी उत्साह देखने को मिलता है, शिवरात्रि में काफ़ी उत्साह देखने को मिलता है। और वहीं दूसरी तरफ जो है पुलिस की तैनाती की गई है यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा। अभी रांची हिंसा को कुछ ज़्यादा दिन नहीं हुआ है और उसी को लेकर के एस एस पी भी बदल दिए गए हैं। और वहीं पर आप देख सकते हैं कि काफ़ी ज़्यादा पुलिस बल की तैनाती की गई है कि अगर कुछ भी होता है तो पुलिस पहले से पुलिस प्रशासन यहाँ पर मौजूद है। वहीं आपको अंदर लेकर के चलते हैं और अंदर का माहौल दिखाते हैं, बाबा का नज़ारा दिखाते हैं। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर काफ़ी श्रद्धालु है आ रहे हैं, जो बाबा के भक्त हैं वो आ रहे हैं और यहाँ पर बाबा को जल चढ़ा रहे हैं, अपना पूजा अर्चना कर रहे हैं, दिया जला रहे हैं। आप देख सकते हैं, मैं अपने सहयोगी से आग्रह करती हूँ कि वो आपको दिखाए। और देख सकते हैं कि लोग जल चढ़ा रहे हैं, पूजा अर्चना कर रहे हैं, काफ़ी श्रद्धालु मौजूद है और भगवान शिव की पूजा अर्चना कर रहे हैं। आइए वहीं हम कुछ श्रद्धालु से बात भी करने की कोशिश करते हैं और जानते हैं कि वो ये जो PahariMandir में मौजूद है वो पूजा करने आए हैं। क्या आप भी पूजा करने आए हैं?
हाँ, हम भी पूजा करने आए हैं
आ, किससे पूजा करने आए?
महाकाल का।
महाकाल का पूजा करने आए। क्या क्या मनोकामना है कि आपको लग रहा है कि बाबा पूरी कर देंगे आपकी पिछले दो सालों में जो नहीं हो पाया?
बस अच्छे से पढ़ना लिखना है, फ्यूचर बनाना है, बस यही मनोकामना लेकर आए हैं। उम्मीद रहेगा कि पिछले बार का जितना नुकसान हुआ वो सब रिकवर करने का, ये दो सालों का बीच जो नुकसान हुआ है उसको, बस यही एक मनोकामना है। और पढ़ाई जो लॉस हुआ है वो सबको रिकवर करने का।
तो हम किसी और श्रद्धालु से बात करने की, जानने की कोशिश करते हैं कि वो पिछले दो सालों में जो नहीं पूरा हो पाया, बाबा का दर्शन नहीं हो पाया, वो आए हैं तो उनको आज कैसा लग रहा है।
बहुत अच्छा लग रहा है। दो सालों के बाद पूजा, सावन में खासकर पूजा, पहाड़ी बाबा पूजा करने का अवसर प्राप्त हुआ।
जय भोलेनाथ।
जय भोलेनाथ, हर हर महादेव।
तो वहीं हम पंडित जी से जानने की कोशिश करते हैं कि सावन का पूजा, सावन में भोले बाबा का पूजा क्यों किया जाता है।
जब विष्णु भगवान जो है <clears throat> आषाढ़ मास रस द्वितीया जो है एकादशी को जो है भगवान विष्णु शयन कर जाते हैं, तो सारा कार्यभार जो है शिव जी में सौंप देते हैं कि छः महीना के लिए जो है शयन में जाते हैं। तब सब तरह का विभाग जो है उनको मिल जाता है। तो भगवान शिव जी का प्रसन्न करने के लिए जो है सावन माह जो है उत्तम महीना है और भगवान शिव का जो है सोमवारी व्रत पूजा सावन माह जो है का बेलपत्र जल अर्पण जो करते हैं और उनका जो है हर तरह की मनोकामना जो है भगवान पूरा करते हैं।
तो ये एक राजधानी रांची में एक ऐसा ही मंदिर क्यों है कि जहाँ पर सैकड़ों श्रद्धालु आते हैं?
हाँ, ये ये तो जो है हिमालय पर्वत से भी पुराना है। जब पूरा विश्व लिक्विड में था तो भगवान शिव जी यहाँ पर आए थे और उनका पत्थर ऊपर मुख्य मंदिर में नाग देवता का मंदिर है, वहाँ पर सात जोड़ी भगवान शिव का पद का निशान है। और इसी के वजह से भगवान शिव जी का जो है यहाँ शंकर भगवान अष्टधातु के शिवलिंग हैं स्थापित हैं और नाग देवता पहाड़ी बाबा का पूजा होता है। हर तरह के मनोकामना जो है इस मंदिर में भक्तों को जो है बाबा पूर्ण करते हैं।
पंडित जी, भगवान शिव से पहले नाग देवता की पूजा की जाती है।
हाँ, नाग देवता उनका जो है गले का माला है। भगवान शिव जी जो है जब विष पान किए थे तो उसको जब जल गला जलने लगता है तो ठंडक रखने के लिए जो है सर्प की माला जो है उनको पहनाया जाता है। जितना भी ठंडा चीज़ है उनको दिया जाता है। बर्फ़ जिस विशेष करके उनको बर्फ़ भी सबसे प्रिय है।
और कोरो, कोरोना के जब दो सालों बाद आज इतना भक्तों का जो मेला लगा, आपको क्या उत्साह देखने को मिला?
हाँ, कोरोना के कारण जो है दो वर्ष से मंदिर तो बंद ही रहा, लेकिन जब मंदिर खुल गया तो भक्तों को काफ़ी भीड़ भाड़ होगा और हम लोग को दूरी बना करके ही यहाँ रखना होगा, ताकि कहीं कहीं जो है बीमारी फैल रहा है, इसलिए उस उस पर जो है नियंत्रण रखना होगा।
तो वही हमने पंडित जी से तो बात किया, वहीं यहाँ पर जो भक्त हैं, जो बाबा के श्रद्धालु हैं, उनसे ही बात करते हैं कि आपको क्या कुछ आ, दो सालों के बाद आप आई हैं, आपको कैसा लगा?
हम्म। बहुत अच्छा लगा।
बाबा का पूजा करके आ रही है, क्या कुछ कहना चाहती है?
हाँ, आ रहे हैं। बहुत अच्छा लगा मंदिर में आने के बाद। कोरोना के बाद पहली बार आए हैं मंदिर, इसलिए
तो मतलब आप दो सालों में मंदिर नहीं गए थे?
नहीं आए थे।
तो वही आप देख सकते हैं कि बच्चे हैं, जो छोटे छोटे बच्चे भी आ रहे हैं मंदिर में, उनसे पूछते हैं कि क्या खुशी है मंदिर आके, क्या कुछ कहना चाहते हैं, बाबा से क्या मांग के आई है?
हाँ। बता नहीं सकते हैं।
बता नहीं सकते? क्यों अपनी मांगों को नहीं बता सकते हैं? और क्या पढ़ाई लिखाई के लिए भी बोल के आई है कि हाँ मुझे आगे बुद्धि दीजिए आप?
हाँ।
आप हमारी स्क्रीन पर देख सकते हैं कि बाबा का कितना अलौकिक श्रृंगार किया गया है। मोगरे के फूल से, गेंदा के फूल से, कमल के फूल से बाबा का कितना अलौकिक श्रृंगार किया गया है। और ये श्रृंगार सिर्फ सावन में नहीं, तीन सौ पैंसठ दिन किया जाता है। बाबा को बा, बाबा को रिझाया जाता है, बा, बाबा के भक्त आते हैं और जो यहाँ पर श्रृंगार करते हैं वो भी पुण्य के भागी हैं, जो उनको इतना अच्छा अवसर प्राप्त होता है बाबा का श्रृंगार करने का। और आप देख सकते हैं कि एक दिन पहले से ही बाबा की श्रृंगार के लिए और बाबा का मंदिर कितना सुंदर सजाया गया, लाइटिंग की गई थी। आप हमारे स्क्रीन पर देख सकते हैं कितना काफी काफी भव्य श्रृंगार किया गया है। तो हमने काफी श्रद्धालु से बात किया, काफी जो बाबा के श्रद्धालु है और पंडित जी से भी, यहाँ के जो पंडित जी रहने वाले हैं उनसे भी बात किया। उन्होंने काफी कुछ हमें बताया सावन क्यों मनाया जाता है और कोरोना के दो सालों बाद कितना उत्साह देखने को मिला। और आपने खुद भी देखा कि श्रद्धालु छोड़िए, बच्चे जो छोटे से छोटे बच्चे आ रहे हैं उनमें काफी उत्साह देखने को मिला, सब में उत्साह जागरूक है। और gn bharat की टीम भी आपसे यही अपील करती है कि स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए। ऐसी ही तमाम खबरों के लिए आप देखते रहिए gn bharat. रांची से सहयोगी शिखा शाह के साथ मैं राशिका बजाज। धन्यवाद।
अपने राज्य से जुड़ी हर ताजा खबरों के लिए आप हमें सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन बटन दबाना ना भूलें।